ले ले कॉपी पेंसिल मैंने रिकॉर्डिंग लगा दी स्टार्ट कर दी है, ठीक है? चलें। टेंथ का मैथ्स है ये साइंस ग्रुप का, ठीक है? आज फर्स्ट क्लास करेंगे इसकी हम, और फर्स्ट चैप्टर है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ठीक है? आवाज नहीं आ रही है आपको तो आगे आ जाए थोड़ा सा। चैप्टर वन ही हमारा क्या है? क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशंस होती क्या है? अब देखिए अलजबरा अगर आपने पढ़ा हो, अलजबरा पढ़ा हुआ है ना आपने पीछे छोटी क्लासेस में पढ़ा, जब वेरिएबल्स आपस में आ जाते हैं, जैसे हम कुछ भी लिखें फाइव एक्स प्लस फोर, ये एक्सप्रेशन है, ठीक है। अब जब इसके अंदर इक्वल टू का साइन भी आ जाए, ठीक है, इसके इधर कुछ भी हो सकता है, फॉर एग्जांपल थ्री लगा दी। अब ये एक्सप्रेशन इक्वल टू के साइन की वजह से क्या बन गया? एक्सप्रेशन। तो इक्वेशन और एक्सप्रेशन में ये फर्क है कि एक्सप्रेशन में इक्वल टू का साइन नहीं होता और इक्वेशन में इक्वल टू का साइन होता है। अभी हमारी ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अब यहाँ पर अगर देखें आप, वेरिएबल है हमारा, ये भी देख लें शायद आपने, फाइव एक्स प्लस फोर, इसमें ये हमारा वेरिएबल है, एक्स जो क्या है हमारा, अलजबरा में जिन चीजों का हमें पता नहीं होता हम उनको लेट करते हैं, फर्ज कर लेते हैं। जैसे हम कहते हैं कि दो नंबर हैं, उनको जमा किया जाए तो आंसर पांच आता है, तो हमें दो नंबर पता ही नहीं है, दो नंबर है जिनको जमा किया जाए तो उसका आंसर पांच आता है, हम फर्ज कर लेते हैं एक्स प्लस वाई, यानी ये दो नंबर हमने फर्ज कर लिए, इनका सम कितना आ गया? फाइव। तो हमने कहा था कि दो नंबर है उनका सम फाइव है, फाइंड द नंबर, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अब हमें नंबर पता नहीं थे तो मैंने इनको लेट कर लिया एक्स और वाई से, अल्फाबेट से इसको हम लेट कर लेते हैं, सम तो हमारा प्लस आ गया। इनको हम कहते हैं वेरिएबल्स। क्या कहते हैं? वेरिएबल्स। अब इसकी पावर ऊपर कुछ नहीं है तो इसका मतलब इसकी पावर वन है, ठीक है। इसको कहते हैं लीनियर इक्वेशन। इसको क्या कहते हैं? लीनियर। अब हाईएस्ट पावर अगर पावर टू हो तो फिर हम इसको कहते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मतलब ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू हो, उसको हम क्या कहते हैं? क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब फॉर एग्जांपल पहले x की पावर टू थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता रिड्यूस होती आएगी, फिर x हो गई, वन हो गई, फिर आ गई जीरो, ठीक है, फिर क्या आ गई हमारे पास? जीरो। देखे पावर आहिस्ता आहिस्ता रिड्यूस होती आ रही है, इक्वल कुछ भी हम लिख सकते हैं। अब देखे मेरा बेटा, इसके साथ कोई नंबर भी तो हो सकते थे ना, जैसे यहाँ पे हम लिखें तो ऐसे भी तो है ना, ये देखें जैसे फाइव एक्स है तो ये एक्स के साथ फाइव भी तो है ना, कोई नंबर भी तो हो सकता था। इस नंबर के लिए हम यहाँ पे खुद से फर्ज कर लेते हैं, इसके साथ ए हो सकता था, इसके साथ बी हो सकता था और इसके साथ सी हो सकता था। अब गौर करें अगर आप a x square plus b x, maths में जिसकी भी पावर जीरो हो, मैथ्स में जिसकी भी पावर जीरो हो वो वन के बराबर होता है। मैथ्स में जिसकी भी पावर जीरो हो वो किसके बराबर होता है? वन के। इसलिए यहाँ पर आ गया one into c equal to zero, तो हमारी ये पूरी इक्वेशन क्या बन गई? A x square plus b x plus c equal to zero. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, ठीक है। इसको हम मूव करते हैं, आगे चलते हैं। तो आपने पहली चीज इसमें सीखनी ही है, अगर आप अपनी book खोलें तो पहली चीज आपने सीखनी ही है कि क्या होती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, यही है ना। तो अब इसकी तरफ चलते हैं। अब आ रहा नजर, देखिए मेरा बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन की डेफिनेशन हमारे पास आ गई है। वो कहता है एन इक्वेशन, एक इक्वेशन विच कंटेन, जिसमें मौजूद हो, कंटेन का मतलब रखना, होना, मौजूद होना, विच कंटेन स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब क्या है, पावर टू, स्क्वायर का मतलब क्या है, पावर टू। जैसे हम थ्री का स्क्वायर लिखते हैं तो उसका मतलब थ्री की पावर टू। ऐसी इक्वेशन जिसमें अननोन यानी वेरिएबल्स की पावर टू हो, ठीक है, बट नो हायर पावर, लेकिन उसके बाद कोई पावर बड़ी ना हो, उसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं। डेफिनेशन लिख लें यहां से लेके यहां तक, क्योंकि इसमें पावर टू होती है तो इसको हम सेकंड डिग्री इक्वेशन भी कहते हैं। An equation which contain square of unknown और फिर उसके बाद कोई पावर ना हो, इसको हम कहते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और इसका दूसरा नाम है सेकंड डिग्री इक्वेशन। इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है कि जब भी आप लिखेंगे तो पहले आप एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर बी एक्स लिखेंगे, फिर कांस्टेंट लिखेंगे और फिर कोई नंबर लिखेंगे। ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म है। पूछ लेता है सवाल, जैसे ये इक्वेशन देखें, ये आपके पास नीचे इक्वेशन आ रही है, ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म है। देखिए पहले एक्स स्क्वायर है, फिर एक्स है और फिर सिक्स है, जबकि इसके आगे वाली देखें स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। इधर गौर करें, स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, उसको बताओ पढ़ा रहा हूं मैं अभी। अब देखें मैं लिख रहा हूं <clears throat> three x square plus four, नजर आ रहा है, एक्स इक्वल टू फाइव। ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होना चाहिए था, पहले एक्स स्क्वायर होना चाहिए था, फिर एक्स होना चाहिए था, फिर कांस्टेंट होना चाहिए था, फिर इक्वल टू के दूसरी तरफ जीरो होना चाहिए था। मैं क्या करूंगा, इस फाइव को उठाऊंगा, दूसरी तरफ ले आऊंगा, तो हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म बनेगी three x square plus four x minus five equal to zero. ये हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म है। जब भी आपने इक्वेशन सॉल्व करनी है सबसे पहले उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आना है। इसकी जनरल फॉर्म या स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हैं इसको, ठीक है। अब इसी तरह अगर मेरे बेटा इसमें हमारे पास क्या है, प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये डेफिनेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये याद करनी है आपने, मेरे ख्याल है पहले भी की है हमने याद, ठीक है, आज इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। अब देखें <clears throat> वो कहता है pure quadratic equation. Pure quadratic equation क्या होती है, प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है? हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म क्या आ गई? A x square plus b x plus c equal to zero. अब इसके अंदर अगर ये वाली टर्म ना हो, ये वाली टर्म ना हो तो इसको बोलेंगे प्योर क्वाड्रेटिक। क्यों प्योर बोलेंगे? क्योंकि डेफिनेशन के according an equation which contain the square of unknown, मतलब पावर टू होनी चाहिए। अब इसके अलावा तो कोई पावर है ही नहीं है। अब अगर ये बी एक्स काट जाए तो, तो फिर ये प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। ऐसी इक्वेशन जिसमें बी टर्म ना हो यानी एक्स ना हो, वो प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, equal to c equal to zero. देखो इसमें एक्स नहीं है। इसकी एग्जांपल देखें, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व भी करें साथ साथ। X square minus sixteen equal to zero, ये बड़ा अहम क्वेश्चन है, बड़ा अहम क्वेश्चन। नजर आ रहा है ठीक से कि और जूम करूं थोड़ा? आ रहा है ठीक से ना? अब देखें मेरे बेटा इसको सॉल्व कैसे करेंगे। हम क्या करेंगे, हमेशा याद रखें इनको आप नंबर को जीरो वाली तरफ लेके जाएंगे और वेरिएबल्स को एक्स वाली साइड पे लेके आया करेंगे जब भी सॉल्व करेंगे। अभी हमारे पास एक्स स्क्वायर सिक्सटीन इधर प्लस है उधर, इधर माइनस है उधर जाएगा प्लस हो जाएगा। अब इस स्क्वायर को खत्म करने के लिए मैथ्स में हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट लेते हैं, दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे। ये आ गया एक्स, उस तरफ क्या आएगा फोर, क्योंकि सोलह फोर का स्क्वायर होता है, और इसके साथ आप प्लस माइनस लगाएंगे। ठीक है, अब आप इसको solution सेट में कैसे लिखेंगे, plus minus four, solution set में लिखने के मार्क्स हैं। ठीक हो गया,
वो प्लस माइनस कैसे हो गया?
क्योंकि जब भी हम किसी नंबर का स्क्वायर लेते हैं, अगर देखें बड़ा अच्छा सवाल है उसने कि इसके साथ प्लस माइनस क्यों आया। देखें हम मैथ्स में प्लस टू का स्क्वायर भी लें तो फोर आएगा, माइनस टू का स्क्वायर भी लें तो फोर आएगा। जब रिवर्स प्रोसेस करते हैं, अब फोर तो दोनों चीज में आ गया ना, अब जब रिवर्स प्रोसेस करते हैं तो हमें क्या पता कि इसने माइनस वाले का स्क्वायर लिया हुआ था कि प्लस वाले का स्क्वायर लिया हुआ था। ठीक है, अब इस चीज को मद्देनजर रखते हुए हम दोनों ही फर्ज कर लेते हैं कि ये प्लस माइनस या माइनस का भी हो सकता है या प्लस का भी। इसलिए जब भी किसी नंबर का स्क्वायर रूट लेते हैं तो वो प्लस माइनस सात लगाते हैं, ये वजह है। जैसे इसमें देखें हमारे पास सोलह था ना, माइनस फोर का भी स्क्वायर लेंगे तो हमारे पास सोलह ही आएगा और प्लस फोर का भी स्क्वायर लेंगे तो हमारे पास सोलह ही आएगा। अब रिवर्स प्रोसेस करो, हाँ अब रिवर्स प्रोसेस करो तो इस सोलह से हमें ये नहीं पता लग रहा कि वो माइनस से आगे आया हुआ कि प्लस से आगे हुआ है। इसको हम फिर अपनी तरफ से फिर फर्ज कर लेते हैं, हम दोनों को फर्ज कर लेते हैं, प्लस माइनस दोनों लगा देते हैं। क्लियर हो गया मेरे बेटा? ये याद रखें, बड़े कम लोगों को पता कि हम क्यों प्लस माइनस सात लगाते हैं। ये इस वजह से लगाते हैं, क्यूब रूट में नहीं लगाते, क्योंकि क्यूब रूट में प्लस का प्लस ही आंसर आता है और माइनस का माइनस ही, जबकि इवन पावर में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। ये सीखने वाली चीजें होती हैं। क्लियर हो गया मेरे बेटा यहाँ तक? अब अपना फॉरन रिव्यू निकालें, बल्कि एक क्वेश्चन है मेरे पास यहाँ पे, एक क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर है ना, एक क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पे, यहाँ तक मेरा बेटा क्लियर है? इसका फायदा ये होगा ये रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है, एज इट इज तुझे रिकॉर्डिंग भेज दूंगा मैं, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होती। देखिए अब इसके साथ ही आगे क्वेश्चन था four x square equal seven, आधा काम उसने किया हुआ है हमारा, है ना। अब फोर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाएगा डिवाइड हो जाएगा, x square is equal seven over four. अब वही काम, रूट लेंगे दोनों तरफ, इस तरफ एक्स आ गया क्योंकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट कट जाते हैं, उस तरफ सेवन का तो ले नहीं सकते हम, सेवन ऊपर आ गया, फोर का लेंगे स्क्वायर रूट तो हमारे पास टू आंसर आ जाएगा। अब वही काम इस तरफ हम क्या लगा देंगे, प्लस माइनस, और इसको solution सेट में लिखेंगे, करली ब्रैकेट लगाएंगे आप। जब भी दो आंसर आते हैं हम उसको सेट में लिखते हैं, solution सेट में, ठीक है, और पेपर में इसके मार्क्स होते हैं। मेरे बेटा अपनी किताब का बिल्कुल इस चैप्टर का एंड निकालें, यहाँ पे दो क्वेश्चन है बड़े इंपॉर्टेंट, सेम ऐसे x square minus nine equal to zero करके फिल इन द ब्लैंक्स में है मेरा ख्याल है, है ना, ये प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं, है कि नहीं है? फिल इन द ब्लैंक्स देखें क्या है सवाल, फिल इन द ब्लैंक्स में होगा पच्चीस x square is equal to something या इस तरह करके कुछ, क्या है
Yes, sir. The solution set of uh, 25 x square minus 1 is equals to 0 is
देखिए twenty five x square minus one equal to zero, ये भी प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्योंकि इसमें एक्स मौजूद नहीं है। हम क्या करेंगे, वन को उठा के उस तरफ लेके जाएंगे, उस तरफ चला गया। अब पच्चीस को उठाएंगे उस तरफ ले जाएंगे। बड़ा आसान सा सवाल है, क्लियर। अब taking root on the both sides, so हमारे पास x की वैल्यू क्या आ गई, वन का रूट लेंगे तो वन आएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट लेंगे तो फाइव आएगा। इसके साथ हम प्लस माइनस लगा देंगे और आंसर को solution सेट में, मैं आपको सारी किताब में जितने ये सवाल है सारे इकट्ठे ही करा रहा हूँ। फिल इन द ब्लैंक्स का ये एक सवाल हो गया, एक और है x square is equal to nine या समथिंग करके कुछ है, मुझे अगर आप book दिखाएं, मैं इधर से फिर मुझे एंड पे जाना पड़ेगा book पे।
the set of the solution x square minus 9 is equals to 0.
देखे मुझे इधर जुबानी बैठ के याद है कि जी सवाल है इधर, ये कर दूं रेस ना,
Yes, sir, वो 25 वाला है।
ट्वेंटी फाइव वाला रह गया, कोई बात नहीं, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मुझे मैसेज करिए तुझे वीडियो भेज दूंगा मैं। सवाल लिखवाएं, फिल इन द ब्लैंक्स में है ना ये भी क्वेश्चन, लिखवाएं क्या सवाल है, नाइन वाला एक्स स्क्वायर, हाँ बोलो सवाल,
Minus 9
X square minus nine equal to, ये भी प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्योंकि इसमें एक्स टर्म नहीं है, इसमें स्क्वायर है और कांस्टेंट है, एक्स नहीं है। अब क्या करेंगे, हम नंबर को उठा के दूसरी तरफ करेंगे, simple, taking square root on both side, so x will be plus minus three, so हमारा solution सेट आ जाएगा प्लस माइनस थ्री। अब मेरा बेटा एमसीक्यू निकालें, एमसीक्यू में गालबन लास्ट पे एक एमसीक्यू है, वो भी यही है, four x square minus something कुछ,
Second last.
Second last MCQ है, बोले क्या है वो,
4x square minus 16 is equal to
four x square minus sixteen equal to zero.
16.
अब मेरा बेटा हम सिक्सटीन को पहले शिफ्ट करेंगे उधर, ठीक हो गया। अब फोर को शिफ्ट करेंगे उधर, सिक्सटीन ओवर फोर, कटिंग कर लेते हैं, फोर वन जार फोर, फोर जार सिक्सटीन, ठीक हो गया। अब एक्स स्क्वायर हमारे पास क्या आ रहा है, फोर। अब taking root on both side. अब इस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा मसला मसाइल ये है कि देखें प्लस माइनस टू भी मौजूद है और solution सेट भी मौजूद है। क्वेश्चन पढ़े क्या है,
ਟੱਪ ਟਾਈਲ ਪਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਨਾ ਗਲੀ 'ਚ ਥੋੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਮੰਗਾ ਲਾ। ਕੁਛ
अच्छा
ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਹੇਗਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੀ।
ठीक हो गया। अब उन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा मेरे बेटा, solution set पूछा उसने, solution नहीं पूछा उसने, solution सेट।
The solution set of the set.
इस, इसका मतलब प्लस माइनस टू इसका आंसर नहीं होगा एमसीक्यू का, इसका आंसर होगा करली ब्रैकेट में, यानी solution सेट में। है ना कंफ्यूजिंग?
ਥੋੜਾ ਇੱਕ।
प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सारे सवाल हो गए मेरे बेटा। अब ये आपकी किताब में जितने प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं, ये बड़े अहम सवाल हैं, ठीक है। रिव्यू में मेरा ख्याल है नहीं है सवाल। यहां तक क्लियर? यहां तक क्लियर है मेरा बेटा? हाँ जी, यहां तक क्लियर है। अब मेरा बेटा आगे बात करते हैं। अब आगे चीज आ गई हमारे पास, देखें यहां पर गौर करें, एक प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कितनी टर्म्स होती हैं, कितनी टर्म्स होती हैं, हम कैसे काउंट करते हैं, ये देखें, एक टर्म, दो और तीन। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कितनी टर्म्स होती हैं? तीन। क्लियर?
एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कितनी टर्म्स होती हैं? प्योर वाली में दो होती हैं। इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है? जुबानी याद कर लें। ए एक्स स्क्वायर फिर बी एक्स फिर कांस्टेंट इक्वल टू जीरो ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म है, जुबानी हिफ्ज कर लें। अब बात करते हैं आगे। आगे वो कहता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के कितने तरीके हैं? सवाल पूछता है how many methods are there to solve a quadratic equation. एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के तीन तरीके हैं, इसने दो लिखे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है? फैक्टराइजेशन, कंप्लीटिंग स्क्वायर और third one is quadratic formula. Third one क्या है? क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, ठीक है? Third one is, there are three method of solving quadratic equation. First one is factorization, second one is completing square, third one is quadratic formula. अब मैं बताता हूं ये क्यों हम लिख रहे हैं। टेंथ मैथ में रिव्यू से बड़ा सवाल पड़ता है, आधा पेपर तकरीबन रिव्यू से डालते हैं। ये रिव्यू में आपके क्वेश्चन है कि how many method are there to solve quadratic equation. Clear हो गया यहां तक? टर्म्स कितनी है? तीन। सॉल्व करने के तरीके कितने हैं? तीन। अब देखें, इतनी चीजें सीखने के बाद हमें फायदा क्या होता है, इतनी चीजें सीखने के बाद हमें क्या फायदा होता है, अभी देख लेते हैं। आ रहा है नजर ठीक से? एमसीक्यू पे आते हैं हमारे। वो कहता है स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। अब इसमें से पहचाने कौन सी है स्टैंडर्ड फॉर्म, मुझे बताएं। स्टैंडर्ड फॉर्म अभी हम पढ़ के आए हैं, इसमें से कौन सी वाली है? ए वाली है, बी वाली है, सी वाली है कि डी वाली है? स्टैंडर्ड फॉर्म, हाँ बी वाली स्टैंडर्ड फॉर्म है। इतना लंबा तो सोचने की जरूरत भी नहीं थी, मार्क नहीं कीजिएगा। बी वाली इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म है, A x square plus B x plus C equal to zero standard form है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कितनी टर्म्स होती हैं, अभी पढ़ के आए हैं, कितनी टर्म्स होती हैं? तीन। दूसरे का आंसर आ गया। इसको सॉल्व करने के तरीके कितने होते हैं? तीन एमसीक्यू हो गए हमारे, मेरा बेटा तीन से ज्यादा हो गए हैं। ये देखें इसका आंसर क्या था, प्लस माइनस टू, हमने खुद निकाला था। अब देखें, याद रखें, जो भी इक्वेशन फोर थ्री टू वन ऐसे ऑर्डर वाइज नीचे आ रही है फोर से, वो हमेशा रेसिप्रोकल इक्वेशन होगी। क्या होगी? जो भी इक्वेशन, ये रेसिप्रोकल इक्वेशन की डेफिनेशन से अभी बात करते हैं हम, तो फिर बात करेंगे, ठीक हो गया। अब देखें एक इक्वेशन, ऊपर तो कोई नहीं रहेगा, क्वाड्रेटिक फार्मूला याद किया हुआ है, क्वाड्रेटिक फार्मूला लिख लें क्या है, स्टेट क्वाड्रेटिक फार्मूला ये है, minus B plus minus B square minus four A C over two A. ये ये फार्मूला, ये जुबानी याद करना है। चार एमसीक्यूज हो गए आपके, पांच हो गए बल्कि एमसीक्यूज।
क्वाड्रेटिक फार्मूला लिख लें, ये आगे हमने लगाना है तो जुबानी आना चाहिए क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या है। क्लियर? पहला स्टैंडर्ड फॉर्म बताएं, एमसीक्यू क्लियर हो गया हमारा। दूसरा है हमारा नंबर ऑफ टर्म्स लिखें, तीन टर्म्स होती हैं। तीसरा एमसीक्यू था, इसको सॉल्व करने के तरीके कितने हैं वो भी हो गया। नेक्स्ट इज क्वाड्रेटिक फार्मूला, तो क्वाड्रेटिक फार्मूले का ताल्लुक याद करने के साथ है, इसको समझाने वाली कोई बात नहीं। जैसे वो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला हम याद करते थे, तो ये याद करने वाली चीज है, तो ये याद कर रहे हैं, ठीक है। Minus b plus minus under root b square minus four a c over two a. अब मेरा बेटा नेक्स्ट हमने किया, देखें एक इक्वेशन को, an equation which remain unchange, remain unchange का मतलब क्या है कि वो तब्दील नहीं होती है ना। ऐसी इक्वेशन जिसको उसके रेसिप्रोकल से, एक्स का रेसिप्रोकल क्या होता है, वन ओवर एक्स। ऐसी इक्वेशन जब उसमें उसके रेसिप्रोकल को डाला जाए तो उसे कोई फर्क ना पड़े, डेफिनेटली रेसिप्रोकल है तो ये फिर रेसिप्रोकल इक्वेशन ही होगी। ये रेसिप्रोकल इक्वेशन की डेफिनेशन भी है, आपने याद की थी। अब एक, अब देखें वेरिएबल किस शक्ल में आ रहा है, थ्री की पावर एक्स। अब वेरिएबल क्या बना हुआ है, एक्सपोनेंट। वेरिएबल क्या बना हुआ है, तो ये कौन सी इक्वेशन होगी, एक्सपोनेंशियल इक्वेशन। आपके एमसीक्यू हो गए सारे। कौन सा, इसका भी बता देता हूँ, वो फैक्टराइजेशन के साथ उसका ताल्लुक है, ये भी तुझे बता देता हूँ। अब देखें इसको भी गौर से समझ ले, 56 है तो 56 7 और 8 के टेबल में आता है, है ना। अब हमने देखना है कि 7 और 8 को प्लस करें तो माइनस फिफ्टीन भी आना चाहिए। ये एट, सेवन में से 8 निकालेंगे, यहाँ माइनस वन आ रहा है। यहाँ पे अगर आप देखें माइनस सेवन प्लस एट तो यहाँ पे आ रहा है वन, फिफ्टीन नहीं आ रहा है ना। यहाँ पे दोनों को प्लस करेंगे तो प्लस फिफ्टीन आएगा, है ना। इस केस के अंदर माइनस फिफ्टीन आ रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि फैक्टराइजेशन में इन दोनों नंबर्स को प्लस करने से मिडिल टर्म आनी चाहिए और मल्टीप्लाई करने से लास्ट टर्म आनी चाहिए। तो आपके एमसीक्यूज पूरे हो गए। फिर से एक बार मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, सही नजर आ रहे हैं मेरा बेटा। पहला पूछा था उसने क्वाड्रेटिक इक्वेशन बताएं, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है, हमने लगा दी स्टैंडर्ड फॉर्म उसकी ये है। फिर उसने पूछा इसको, इसमें कितनी टर्म्स है, तीन। फिर उसने पूछा इसको सॉल्व करने के तरीके कितने हैं, तीन। अब उसने पीछे जब लिखे थे दो तरीके लिखे हुए थे, मैंने फिर तीन करवाए थे ना, वो इसलिए तीन करवाए थे कि एमसीक्यू में वो तीन कहता है और उधर दो लिखे हुए हैं उसने। इसके जोड़े मैंने बता दिया कि सात और पांच, सात और आठ को जमा करें तो माइनस पंद्रह आना चाहिए, इसलिए इसका ये आंसर है। इसके अंदर रेसिप्रोकल आ गया एक्स का, एक्स का रेसिप्रोकल आ गया तो ये रेसिप्रोकल इक्वेशन है। इसमें एक्स एक्सपोनेंट की शक्ल में यानी पावर की शक्ल में आ गया तो ये एक्सपोनेंशियल इक्वेशन है। इसको तो सॉल्व किया आपने, इसका आंसर ये है। और ये मैंने बता दिया था जब भी फोर थ्री टू वन ऐसे ऑर्डर वाइज नीचे जाए तो ये हमेशा रेसिप्रोकल इक्वेशन होती है। एमसीक्यूज आपके हो गए। अब मेरा बेटा एक क्वेश्चन आपने यहाँ पे किया था ये वाला, Write down, write the name of method for solving quadratic equation. तीन नाम हमने सीखे थे, फैक्टराइजेशन, कंप्लीटिंग स्क्वायर और क्वाड्रेटिक फार्मूला। आपका ये भी हो गया, क्लियर। अब मेरा बेटा ये बड़ा अहम क्वेश्चन है, ये इसको करके तो फिर आपका मेरे ख्याल है काफी हद तक ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। इसके रिव्यू के क्वेश्चन बड़े ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। ये वाला सवाल करने लगा हूं मैं, ये वाला सवाल करने लगा हूं, ठीक है। अब देखें इसको गौर से देखें, नजर आ रहा है सही से? नजर आ रहा है सही से? अब मुझे तो सामने नजर नहीं आ रहा, लेकिन वो काफी बड़ी है वो। देखें, आप में से कोई बता सकता है क्या करें?
एक्स को एक्स की तरफ लेके
जी मैंने शुरू में ही बता दिया था कि x को x की तरफ लेके जाएंगे। Five x square minus fifteen x equal to zero. अब कुछ कॉमन निकलता है अलजबरा में, कुछ कॉमन निकलता हो तो जरूर निकालेंगे। देखें दोनों टर्म्स में से कुछ कॉमन निकलता है, फाइव निकलता है सिर्फ, एक्स भी निकलता है, फाइव भी कॉमन ले लेंगे और एक्स भी। इधर से फाइव बाहर चला गया और एक एक्स बाहर चला गया तो अंदर बचा सिर्फ एक एक्स। अब फाइव के टेबल में कितने टाइम फिफ्टीन आता है? थ्री टाइम, और एक्स तो बाहर चला गया। ठीक हो गया। अब मेरा बेटा ये ये एक टर्म ये बन गई और एक टर्म ये, ये टर्म्स नहीं है बेसिकली, ये अलग हो गया, ये अलग। अब फाइव एक्स को अलग जीरो के बराबर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? Zero over five, x is equal to zero. एक वैल्यू ये आ गई और एक एक्स माइनस थ्री को अलग जीरो के बराबर, x minus three equal to zero और एक्स की वैल्यू क्या आ गई? थ्री। ठीक हो गया। solution सेट हमारा क्या आ गया? जीरो और थ्री। क्लियर हो गया। दो तीन सवाल हैं ये बस, और ये दोनों सवाल बड़े अहम पेपर में आ जाते हैं आपके। फर्स्ट डे एमसीक्यू सारे हो गए। हो गया मेरा बेटा, क्लियर है? अब वापस कर रहा हूं ऊपर इसको, मैं वापस जा रहा हूं शुरू में बिल्कुल, ठीक है। शुरू से हमको छोड़ के आए थे, ये इसी का एक टॉपिक छोड़ के आए थे, फिर हम इंशाल्लाह वो कोशिश करेंगे कि हम करें। यहाँ पे देखें मेरे बेटे, यहाँ पे भी क्वेश्चन है ये इससे रेलेवेंट। ये एग्जाम्पल टू अगर आप देख रहे हैं तो एग्जाम्पल टू आ रही है नजर, ये नजर आई है एग्जाम्पल टू, वेरी इंपॉर्टेंट।
एग्जाम्पल टू करेंगे अब हम, सेम वैसे ही है। मैं अब आगे गया हुआ था इस वजह से मैं उधर से करके तो इधर को आ गया हूं, ठीक है। करें स्टार्ट, चलें। Five x square equal thirty x, कोई फर्क नहीं उसमें फिफ्टीन एक्स था, इसमें थर्टी एक्स है। अब five x square thirty x को एक्स की तरफ करेंगे, अब फाइव एक्स कॉमन आ जाएगा। क्या कॉमन आ जाएगा? अंदर क्या बचेगा? X minus five six time thirty equal to zero. Five x equal to zero और x minus six is equal to zero, x is equal to zero over five और x is equal to six. इधर से आ गई ये गड़बड़ का, यहाँ पे तो जीरो ही आ गया, ठीक है। इसका solution सेट क्या आएगा हमारे पास? जीरो और सिक्स आ गया। बड़ा आसान सा सवाल था। आपने इसी तरतीब से नोट्स बनाने हैं। कल हमने शुरू करनी है फैक्टराइजेशन, ये भी फैक्टराइजेशन ही है। हो गया क्लियर? इस पे कुछ पूछना तो नहीं है? फायदा उठाएं, फायदा। अब आ जाए मेरा बेटा, यहाँ पे आपने ये चार डेफिनेशंस याद करनी है। पेपर में एक डेफिनेशन ये लाजमी होती है, पेपर के अंदर इन डेफिनेशंस में से ये चार डेफिनेशंस हैं। एक डेफिनेशन पेपर में बहुत ज्यादा, मतलब 99 चांस परसेंट चांस होता है कि ये डेफिनेशन बीच में इनमें चारों में से एक डेफिनेशन होगी, ठीक है। बहुत रेयर चांस होता है कि ना आए, बहुत रेयर, मतलब हर बार आती ही आती है, ठीक है। तो इनके आंसर आप देखें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तो मैंने उधर ही याद करा दी थी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की हमने डेफिनेशन उधर ही याद कर ली थी, बाकी की यहाँ पे आ रही है हमारे पास, ठीक है। देखिए हमारे पास रेसिप्रोकल की भी आ रही है। ऐसी इक्वेशन, ऐसी इक्वेशन जिसमें x को, x को उसके रेसिप्रोकल से चेंज किया जाए, ठीक है, और वो तब्दील ना हो। An equation is said to be reciprocal equation if it remain unchanged, मतलब तब्दील नहीं होती जब x को उसके रेसिप्रोकल से रिप्लेस किया जाता है, उसको हम रेसिप्रोकल इक्वेशन कहते हैं। इसकी एग्जांपल बड़ा कैसे लिखोगे? इसकी एग्जांपल ऐसे लिख लेना, x की पावर चार, x की पावर तीन, x की पावर दो, x की पावर एक plus five equal to zero. मतलब चार से पावर को नीचे लेते आना, आप खुद ही एग्जाम्पल हो जाएगी। ठीक हो गया मेरे बेटा। अब आ जाए एक्सपोनेंशियल इक्वेशन, ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल पावर की शक्ल में आए, मतलब थ्री की पावर एक्स है ना, वेरिएबल किस शक्ल में आए? पावर की शक्ल में। इसकी एग्जांपल कैसे लिख लेना, थ्री की power two x plus three की power x plus four equal to zero. ऐ भाई पल्ले में कुछ लिख लीजिए, वेरिएबल ही आना चाहिए ना। हो गया क्लियर?
अब ऐसी, ऐसा एक्सप्रेशन, ऐसी इक्वेशन जिसमें एक एक्सप्रेशन रेडिकल फॉर्म में हो, मतलब रूट्स में आए। अब देखें हम लिख लेते हैं five x plus four equal x, ठीक है, दोनों तरफ का स्क्वायर लेंगे, खुद ब खुद इधर स्क्वायर आ जाएगा, या अंदर डाल लो स्क्वायर, ये लो, या पेपर में कोई ना कोई डाल ही देगा वो, है ना। देखें ये पूरे इसकी पूरी एक्सरसाइज है पीछे, ये ये देखें ये सारी रेडिकल इक्वेशन है, ये 1.4 सारी है ही रेडिकल इक्वेशन। अब आपने क्या करना है, चार डेफिनेशंस लिखनी है, जितना काम किया है इसको नीट करके ऑर्डर वाइज बनाना है। एमसीक्यू आपके पहले चैप्टर के हो गए, सात चैप्टर हैं इसके, तेरह चैप्टर के तेरह के तेरह चैप्टर्स के एमसीक्यूज हैं, ठीक है। और फिर हमने लास्ट वाली डेफिनेशन सीखी हुई है, थर्टीन चैप्टर से हम बैकवर्ड आए थे तो हमने डेफिनेशन सीखी थी, वो भी एक्सप्लेन कर दूंगा ताकि आपको याद रहे। अब कल तक ये सारा हो जाएगा, पक्की बात है। और कुछ पूछना तो नहीं है? कर दूं स्टॉप रिकॉर्डिंग? देख लें फिर, हिसाब लगा लें फिर ना कहिए।